देव भगवान की जय। बोलो जय सिया राम, जय जय सिया राम। जा पर कृपा राम कर होई, ता पर कृपा करही सब कोई। मंगल भवन मंगल हारी, उमा सहित जेहि जपत पुरारी। उमा कहूँ मैं अनुभव अपना, सतहरि भजन जगत सब सपना। बोलिए श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। बहुत ही सुंदर एक भजन है, आजकल बहुत ही बजता है और इसका अर्थ बड़ा प्रेरणादायक है, इसलिए हमने सोचा इस भजन का अर्थ बताया जाए। पहले भजन सुना देते हैं, फिर इसका अर्थ बताएंगे। अभी सनातनियों की शान प्रभु श्री रामचंद्र जी का अवध में भव्य श्री राम मंदिर बनकर के तैयार हुआ। उसके स्वागत में नाना तरह के गीत हमारे सनातनी भजन गायक लोग प्रस्तुत करते हैं। सुनते ही मन खुश हो जाता है। बड़ी भावना, बड़ी श्रद्धा भगवान के प्रति है लोगों में। तभी तो 500 वर्षों से प्रभु की जन्मभूमि के लिए सारा सनातनी जो भी मानवता में विश्वास रखता है, किसी भी धर्म को मानता था, सब लालायित थे। तो इस समय एक अलग ही माहौल पूरे देश में है, भक्तिमय माहौल। और प्रभु राम की अगर कृपा रहेगी तो माहौल इसी तरह से हमेशा के लिए हो जाए, इसी तरह से भक्तिमय माहौल रहे, लोग भगवान का सुबह शाम भजन चिंतन ध्यान करें। तो भजन है, आप सब लोगों ने सुना होगा, हम भी सुने, हमें बड़ा अच्छा लगा इसका अर्थ, हमने सोचा कि इसका अर्थ बताने लायक है। aaj gali gali avdh sajayege, आज पग पग पलक बिछाएंगे, आज गली गली अवध सजाएंगे, आज पग पग पलक बिछाएंगे, आज सूखे हुए पेड़ फूल जाएंगे, आज सूखे हुए पेड़ फूल जाएंगे, नैना भीगे भीगे जाएं, कैसे खुशियां छुपाएं, राम आयेंगे आयेंगे राम आयेंगे। कुछ समझ न पाए कहाँ फूल बिछाएं, नैना भीगे भीगे जाएं, कैसे खुशियां छुपाएं, राम आएंगे। aaj gali gali avdh sajayege, आज पग पग पलक बिछाएंगे, राम आयेंगे आयेंगे राम आयेंगे। सरजू जल थल रोए, जिस दिन राघव हुए पराए, बिरहा के सौ पर्वत पिघले, हे रघुराई कब तुम आए। सरजू जल थल रोए, जिस दिन राघव हुए पराए, बिरहा के सौ पर्वत पिघले, हे रघुराई कब तुम आए। ए वही क्षण है निरंजन, जिसको दशरथ देख न पाए, सात जन्मों के दुख दूर कर जाएंगे, सात जन्मों के दुख दूर कर जाएंगे, आज सरजू के तट मुस्काएंगे, आज सरजू के तट मुस्काएंगे, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। मोर नाचेंगे पपीहे आज गाएंगे, आज दसों दिशाएं जैसे सगुन मनाएंगे। राम आएंगे नैना भीगे भीगे जाएं, कैसे खुशियाँ मनाएं। राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। कभी ढोल बजाए कभी द्वार सजाए, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। जाके आसमान से तारे मांग लाएंगे, कौशल्या के लल्ला जी तुम्ही पर लुटाएंगे। चौदह साल जो रोके आंसू अब बहाएंगे, चौदह साल जो रोके आंसू अब बहाएंगे। अवध में राम आएंगे हमारे राम आएंगे। नतमस्तक है तीन लोक और सुर नर करे प्रणाम। अनेक चंद्रमा अनेक सूर्य पर एक जगत में राम। आज दसों दिशाएं जैसे सगुन मनाएं, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। नैना भीगे भीगे जाएं कैसे खुशियाँ छुपाएं, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। कभी ढोल बजाए कभी द्वार सजाए, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। बहुत ही सुंदर भजन है जिसने भी लिखा है, अर्थ प्रेरणादायक है। अयोध्या में प्रभु श्री रामचंद्र जी लीला करने के लिए जब वन गमन को चले गए, तब अवधवासी किस तरह से प्रभु की प्रतीक्षा कर रहे हैं, इसी का चित्रण इस भजन में किया गया है।
एक लाख वर्ष से भी अधिक समय रामावतार का इस धरती पर हुआ, लेकिन प्रभु श्री राम के प्रति जो अनन्य प्रेम आज तक भक्तों में है वह बहुत ही सराहनीय, प्रशंसनीय है। क्योंकि राम का कभी न जन्म होता है, न राम की कभी मृत्यु होती है। राम तो अविनाशी हैं, परमात्मा हैं। बोल धीरे धीरे बोले तो <clears throat> इसलिए राम जी भजन तो aaj gali gali avdh sajayege। Same माहौल अभी उसी तरह का है, क्योंकि मुगल लोग जब भी भारत में आए, हर मुगल तो कुछ न कुछ यहाँ पर सनातन की जो भी व्यवस्थाएं थी उसको भंग करने का काम किया और अपना वहाँ पर परचम लहराने का प्रयास किया। और हम सनातनी जो थोड़े दयालु पड़ते हैं और उसी का फायदा मुगलों ने खूब भरपूर लिया। आपसी एकता, वैमनस्यता समस्या बनी। आपसी एकता हम लोगों में नहीं थी, आपस में वैमनस्यता थी, सब जात पात में आपस में लड़ रहे थे, छुआछूत में लड़ रहे थे। पढ़ने का अधिकार, लड़ने का अधिकार, किसका छुआ न खाएं, किसका खाएं, तमाम चीज़ पर बैन कर दिया गया, जो कि प्रभु श्री रामचंद्र जी या हमारे जितने भी महापुरुष हुए, सभी मानव को, सभी इंसान को एक करने का प्रयास किया। लेकिन <clears throat> ये बाबरी मस्जिद वगैरह वहाँ पर इन लोगों ने राम मंदिर को तोड़ करके बना दिया। ऐसे कई जगह हैं जहाँ पर इस तरह के सनातनियों के आस्था का जो प्रतीक मंदिर था उसे तोड़ तोड़ करके <clears throat> अपना बनाने की कोशिश की, जो कि न राम अलग हैं, न खुदा अलग हैं, न गॉड अलग हैं। ये भगवान परमात्मा एक ही हैं, भाष्यांतर नाम अलग अलग हैं, लेकिन हम सबको समझ में आता है कि मेरे अल्लाह अलग हैं। कोई सोचता है, कोई सोचता है मेरे राम अलग हैं, कोई सोचता है मेरे गॉड अलग हैं, कोई सोचता है मेरे यीशु अलग हैं। ऐसा कुछ नहीं, भगवान एक हैं और इसके लिए हम सबको आपस में लड़ना नहीं चाहिए। आप <clears throat> जिसको मानते हैं उसको खूब मानते रहिए, लेकिन यह समझिए कि सब एक ही हैं। और भारत में जितने भी मुसलमान हैं सब के सब हिंदू हैं, सब छूने खाने से मुसलमान बन गए हैं। किसी भी मुसलमान का आप तीन पीढ़ी चार पीढ़ी पहले का इतिहास पूछिए, दादा छरदादा का नाम पूछिए, नहीं बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि आपके सगे भाई थे। तो आज का जो माहौल है, प्रभु श्री राम का जो भव्य मंदिर बना था, राम जी कहीं गए नहीं थे, राम तो यही हैं। लेकिन इस भजन का शीर्षक है aaj gali gali avdh sajayege, राम आयेंगे आएंगे राम आयेंगे। राम तो सर्वत्र हैं, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रगट हो ही मैं जाना। राम जी कहीं गए नहीं थे। भगवान परमात्मा एक क्षण के लिए सृष्टि से ओझल नहीं हो सकते, अगर हो जाएंगे तो सृष्टि खत्म हो जाएगी। राम रावण युद्ध चल रहा था, किसी ने कहा <clears throat> प्रभु रावण के हृदय में बाण मार दीजिए, मर जाएगा, आप सिर काट रहे हो फिर दूसरा सिर जुड़ जा रहा है। तो भगवान ने कहा हृदय में बाण मैं मार सकता हूँ, लेकिन रावण के हृदय में प्रतिपल सीता का वास और सीता जी के हृदय में प्रतिपल मेरा वास और मेरे हृदय में संपूर्ण सृष्टि का वास। हिंदुस्तान का नहीं, अमेरिका का नहीं, चीन का नहीं, पूरी सृष्टि का वास। भगवान परमात्मा के हृदय में पूरी सृष्टि का वास है, पूरा विश्व। इसलिए हम सनातनी वसुधैव कुटुंबकम का पाठ पढ़ाते हैं। पूरा विश्व ही मेरा परिवार है, सब सनातनी हैं, क्योंकि तमाम देशों की खोज हुई है तब वो देश अस्तित्व में आए हैं। लेकिन भारत की खोज कब हुई इसका कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं मिलता।
अनादिकाल से भारतवर्ष है। बाकी और देशों का अस्तित्व मिलता है कि ये इतने वर्ष पहले खोजे गए, इसकी खोज इसने की, इसकी खोज इसने की। तो इसलिए जब भारत अनादिकाल से है तो भारत से ही लोग जा जा करके सब देशों की खोज किए होंगे। इससे यह साबित होता है कि सब सनातनी। आज भी तमाम देशों में रामलीला वगैरह होती है, वहाँ के सिक्कों पर सनातनिक चिन्ह मिलते हैं। इसलिए हम सब लोग जो भी सनातनी है वो दयालु होते हैं और सबको ले करके चलने में ही विश्वास रखते हैं। और यही मानवता है और यही प्रभु श्री रामचंद्र जी ने हम सबको सिखाया है। और जो विभेद डालें वो सनातनी नहीं हो सकते। जो जात पात करके मानव मानव को तोड़ें वो सनातनी नहीं हो सकते। वही राम के भक्त हैं जो बड़े भाग्य मानुष तन पावा पर विश्वास रखते हैं। तो आज प्रभु श्री रामचंद्र जी का मंदिर तो वहाँ पहले भी था, बाद में तोड़ के लोगों ने बना दिया। फिर उसके बाद हम सभी राम भक्त ने वहाँ पर फिर से अपनी आस्था को स्थापित किया। फिर कई सौ वर्षों तक आपसी राग द्वेष चलता रहा। फिर उसके बाद फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, फिर वहाँ पर मंदिर बना और वो घड़ी आ गई 22 तारीख को, और पूरे देश में एक राममय भक्तिमय वातावरण बना। तो ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे भगवान बन गए थे और वन से आए थे, तो उसी तरह से भगवान फिर अवध में आ रहे हैं। और वैसे तो जहाँ राम है वहीं अवध है। अवध ये आत्मा ही अवध है, इसका वध नहीं हो सकता। अधन वध बराबर अवध। तो ये भक्त अपनी भावना को व्यक्त करते हैं कि aaj gali gali avdh sajayege, आज पग पग पलक बिछाएंगे। aaj gali gali avdh sajayege. जब आपके यहाँ कोई मेहमान आते हैं, शादी विवाह उत्सव इत्यादि होता है, सत्संग भंडारा होता है, तो आप अपने गांव नगर को खूब सजाते हैं। और जब भगवान ही आ रहे हों तो भगवान कहें सदगुरु का चरण अगर किसी खंडहर पर पड़ जाए वह भी स्वर्ग हो जाता है, और किसी के दिल में वह स्वरूप आ जाए, उघरही विमल विलोचन हिय के मिटहि दोष दुख भव रजनी के। तो भगवान ही आ रहे थे, इसलिए गोबर से मिट्टी से देखते हैं दिवाली का वो समय होता है जब प्रभु श्री रामचंद्र जी आए थे रावण वध करके, तो लोग अपने अपने घरों को सजाते हैं। आज पेंट वेंट हो गया तो लोग पेंट करते हैं, जिसकी जैसी क्षमता है सब अपना घर आंगन सजाता है। <clears throat> आज पग पग पलक बिछाएंगे। जब आपका कोई स्नेही प्रिय आते रहता है तो आप फोन पर कहाँ पहुँचे, कहाँ हो, अच्छा देखना ट्रेन से बढ़िया से उतरना, फोन करते हैं, बात करते हैं, हर पलक दिमाग उधर ही लगा रहता है। और भगवान जब आ रहे हों तो माता कौशल्या का, भरत जी का, शत्रुघ्न जी का, माता कैकेयी का, सुमित्रा का, सबका पलक उधर ही लगा हुआ था। कौशल्या माता कभी आके महल में साफ सफाई पर ध्यान देने लगे, दासियों को बताने लगे, और कभी टप दे छत पर आके चढ़ जाए कि राम मेरा किधर आया, कहाँ पहुंचा। भरत जी बेचारे आंख से आंसू बह रहा था कि कब प्रभु आएंगे। शत्रुघ्न पूरी व्यवस्था में देख रहे थे। तो अवधवासी पूरा अवध को सजाए हुए थे, जैसे आज अयोध्या सजी हुई है, देश विदेश से लोग वहाँ पर भगवान के दर्शन हेतु आ रहे हैं। सब पलक बिछाए हुए हैं 22 तारीख का। आज सूखे हुए पेड़ फल जाएंगे, नैना भीगे भीगे जाएं, कैसे खुशियां छिपाएं, कुछ समझ न पाए, कहाँ फूल बिछाएं, राम आयेंगे आएंगे राम आयेंगे। आज सूखे हुए पेड़ फल जाएंगे। भगवान राम जब वन में गए थे ना, तो बिना ऋतु के भी फल फूल, जैसे आम का सीजन होता है, लेकिन नहीं, भगवान बन गए तो बिना ऋतु के भी फल फल गए थे। खूब सुंदर सुंदर कि भगवान आएंगे, कंदमूल खाएंगे। अब कुछ नेता लोग ने भगवान मांसाहारी थे, ऐसा नहीं। <clears throat> कंदमूल फल खाए, 14 बरस वनवास में बिताए, <clears throat> कभी भी पूरे वनवास में बैर खाए, लंका में जाके कंदमूल फल खाए। निषाद बहुत सारा भोजन सामग्री लाया, बोले भगवान भोग लगाए, बोले मैं नहीं खाऊंगा, हमें आदेश मिला है जो माता का वहीं। तो और लक्ष्मण जी भी पर्ण कुटीर में ऐसा आया है, फल इत्यादि लेके आते थे, जो बचता था लक्ष्मण जी खाते थे माता राम और सीता को खाने के बाद। तो <clears throat> इसलिए सारे फल, बेमौसम फल भी फल गए थे कि भगवान आएंगे तो यहाँ आज सूखे हुए पेड़ फल जाएंगे, नैना भीगे भीगे जाएं, कैसे खुशियां छिपाएं। जब बहुत आदमी खुश होता है ना, तब भी आंखों से आंसू निकलता है, और या तो बहुत दुखी होगा तब आंखों से आंसू निकलेंगे। दो ही परिस्थिति में आंसू निकलता है। जैसे हार्ट अटैक भी होता है ना, या तो बहुत खुश हो जाओगे तब हार्ट अटैक होगा, या कोई बहुत दुख से भरा समाचार सुनोगे तब। उसी तरह यहाँ आँख में जो आंसू हैं, या बहुत खुशी हो जाती है तब, या तो बहुत दुख आता है तब, दो परिस्थिति में ही आंसू आते हैं। तो <clears throat> बार बार भक्तों के नयन भीग जा रहे हैं, भगवान कब आएंगे कब आएंगे, वो सोच सोच के कुछ समझ न पाए कहाँ फूल बिछाएं। जब भावना प्रगाढ़ होती है तो समझ में नहीं आता है कहाँ माला बिछाएं, कहाँ फूल बिछाएं, कैसे सजाएं। बाद में जब आदमी सोचता है अरे भाई मलबा थोड़ा सा ऐसे कर दिए होते तो और खुश हो जाते, महाराज जी और आशीर्वाद देते, भगवान और आशीर्वाद देते। लेकिन जैसे खुशी के मारे <clears throat> जब भगवान कृष्ण विदुरानी के घर में, विदुर की पत्नी के घर में पहुंच गए, इतनी खुशी हो गई विदुर जी की पत्नी कि वस्त्र का भी ध्यान नहीं रहा और छिलका भगवान को गुद्दा डस्टबिन में केला का। ये खुशी का क्षण हो जाता है ना, तो आदमी भावना में जब बहता है तो बुद्धि वहां पर शून्य हो जाती है। तो <clears throat> नैना भीगे भीगे जाएं, कहाँ फूल बिछाएं राम आएंगे। सरजू जल थल रोए जिस दिन राघव हुए पराए। जिस दिन भगवान का वनवास हुआ था, सरजू मैया बगल में नदी बह रही है, वास्तव में आध्यात्मिक में आप जाएंगे तो ये सरयू श्वास ही सरयू है, लेकिन भौतिक जगत में भी भावना बनती है, साधनात्मक भावनाएं चलती हैं और इसी भावना धीरे धीरे आध्यात्मिकता की तरफ चली जाती है। तो <clears throat> Sarju भी रोई थी क्योंकि भगवान चले गए। जल थल जड़ चेतन पेड़ पौधे सब भगवान के लिए विरह में रोए थे। पक्षियां भी रोई थी, पूरे अवधवासी रोए थे। यहाँ तक कि अवधवासी तो साथ चले गए। भगवान ने रथ को इधर उधर घुमा फिरा करके उन लोग को सोए हुए ही छोड़ के चले गए। तो इसलिए जिस दिन राघव पराये हो गए, अवध से चले गए, तो ये सब रोए। और जिस दिन भगवान का स्वरूप हृदय में आना बंद हो जाता है, अनुभव होना बंद हो जाता है। कभी-कभी भक्त लोग कहते हैं महाराज स्वामी जी अनुभव में आते थे, अब नहीं आ रहे हैं, कुछ बताते थे नहीं बता रहे हैं, पहले महाराज से बात करते थे। कुछ कुछ लोग स्वप्न देखते रहते हैं तो कभी अनुभव आना बंद हो जाता है। गांठ पड़ी पिया बोले न हमसे, तो ये जीव रोने लगता है। तो <clears throat> ये जलथल रोए जब से राघव हुए पराए। जब भजन चिंतन छूट जाता है तो सब फिर धीरे धीरे अगर भावना प्रगाढ़ होती गई, भजन चिंतन होने लगा, तो फिर भगवान हृदय में आने लगते इस अवध में, तो फिर से खुशियां मनने लगती है। तो बिरहा के सौ पर्वत पिघले हे रघुराई कब तुम आओगे। विरह के सारे यूपी में जाइए बिरहा लोग गाते हैं। स्वामी जी जब यादव लोग आते हैं बिरहा सुना, बिरहा मतलब गाना नहीं होता, विरह वैराग्य। मानस में गोस्वामी जी ने लिखा है कि हनुमान जी जाते हैं जब पत्रिका लेकर के भगवान भेजते हैं, जाओ भरत को कह दो, तो जासु बिरह सोचहु दिन राती। हे भरत जी, जिसके लिए आप रात दिन विरह विरह में सोच रहे हैं, विरहाग्नि में जल रहे हैं, वो राम जी आने वाले हैं। तो जो भी विरहा लोग गाते हैं वो विरह गाते हैं, भगवान के भक्ति का एक भावनात्मक गीत होता है, विरहात्मक गीत होता है। तो भरत जी सोच रहे हैं, सौ पर्वत पिघल गए, माता मीरा की चोली कभी नहीं सूखती थी, कैसे आंखों से आंसू हमेशा बहते रहता था। कबीर साहब ने कहा, बिन रोए न पैबू सजन सखियां, <clears throat> रोना तो पड़ेगा। हे रघुराई कब तुम आओगे, हे भगवान कब इस हृदय में आओगे, कब इस अवध में आओगे। तो तानसेन महाराज जी एक भजन गाते हैं कि कैसे कह दूं प्रभु तेरी कृपा में कमी, सत्य है साधना में कमी रह गई। भगवान मेरे में ही कमी रह गई कि आप नहीं आ रहे हो। भरत जी सोच रहे हैं, उतने में हनुमान जी आ गए। <clears throat> तो ये वही क्षण है निरंजन, जिसको दशरथ देख न पाए। दशरथ जी भी बेचारे राम राम राम, श्राप था न श्रवण कुमार के माता पिता का, जैसे मैं पुत्र वियोग में मरा वैसे तुम भी तड़प तड़प के मरोगे। तो दशरथ जी तो बेचारे सोच रहे थे कि कब मेरे राम जी आएंगे, <clears throat> कब मैं उनका दर्शन करूंगा। ठीक उसी तरह से जैसे 500 वर्ष से हमारे पूर्वज, हमारे सनातन धर्म के अनुयायी सोच रहे थे कब मंदिर बनेगा, कब मंदिर बनेगा, कब मंदिर बनेगा, कब कोर्ट से डिसीजन आएगा, कब मेरे रामलला वहाँ विराजेंगे। कितने बेचारे सोचते सोचते चले गए, आंखों में सपना लिए लिए मंदिर देखने का, अपनी आस्था को वहाँ पर जिसको हम मानते हैं, जिसके प्रति हमारी आस्था होती है, उसका एक भव्य सिंहासन, भव्य मंदिर उसकी जन्मभूमि पर होना ये तो अधिकार ही है हम लोगों का। वैसे मन ही मंदिर है, ठीक है, सब ठीक है, लेकिन बाहर बच्चों को बताने के लिए ये मंदिर जरूरी है, वहीं से संस्कार जगते हैं। तो वो मंदिर देखने के लिए न जाने कितने लाठियां पूर्वजों ने खाई, कार सेवक, सेवक लोग ट्रेन में भर भर के जाते थे, और सरकारें ट्रेन की बोगियों का इंजन उधर से इधर लगा देती थी। ट्रेन तो चली इधर से अयोध्या की तरफ, रात में पता लगा ट्रेन पटने में खड़ी है, क्योंकि उसका बोगी का इंजन उधर था, आगे जाके खुलवा के इधर कर दिया, सब बेचारे सुबह यही है। कितनी श्रद्धा थी भगवान के प्रति लोगों की, और वो लोग नहीं देख पाए। आज जो लोग जिंदा हैं, जो 22 तारीख के गवाह बनेंगे, जो मंदिर बनते हुए देख रहे हैं, वो भाग्यशाली हैं। लेकिन इस चीज़ को दशरथ नहीं देख पाए। वो जितने मर गए बेचारे, वो दशरथ है, उनको मानो, वो नहीं देख पाए। और किसी जात के रहे हों, किसी धर्म के रहे हों, लालसा सबको थी जो भगवान को मानते थे। ऐसा नहीं कि सिर्फ हिंदुओं में ही, सनातनियों में ही राम को मानने वाले हैं, सब जगह आप देखिएगा मंदिर बन के तैयार होगा, हजारों हजार देश से लोग आएंगे और हर धर्म के लोग आएंगे, सब जाके भगवान के शरण में शीश झुकाएंगे और वहाँ जाके मानवता का पाठ पढ़ेंगे, मानवता का उदाहरण पढ़ेंगे, राम के चरित्र को अपने जीवन में ढालेंगे। तो इसलिए अवधवासी कह रहे हैं रो रो के कि क्या बताएं, हम लोग तो राम को आते देख लिए। कौशल्या माता कह रही हैं, कैकेयी माता कह रही हैं, सुमित्रा माता कह रही हैं, भरत जी कह रहे हैं, लेकिन दशरथ देख न पाए, दशरथ जी नहीं देख पाए। इसलिए आप सब लोग, हम सब लोग भाग्यशाली हैं। सात जन्मों के दुख दूर कर जाएंगे, आज सरजू के तट मुस्काएंगे। हमारे दादा गुरु महाराज कहते थे, वो जिस घर में एक राम भक्त पैदा हो जाए, केवट भी पितर पार पुण्य प्रभु पुण्य मुदित गयऊं लय पार, तो वो उसके पूर्वज पितर सब तर जाते हैं। और सन्मुख होई जीव मोहि जबही, नासब कोट विघ्न अग तबही। जब भगवान की शरण में जीव चला जाता है, भगवान आ जाते हैं हृदय में, तो कई सब जन्म जन्म के पाप धुल जाते हैं। चोलिया काहे न धुलाई बाके जोगिया, ये अपने आप चुनर में दाग कहाँ से लागल, जो जन्म जन्म के दाग लगे हुए हैं <clears throat> तो ये सब धुल जाएंगे। जो मैं जंतु पिया ऋषि यही है, नेह न लगैतु यही जग से, तो सात जन्मों के दुख दूर कर जाएंगे, आज सरयू के तट मुस्काएंगे। एकदम हृदय आह्लादित हो जाएगा।
श्वास गई तो राम आई तो राम, एकदम विकार रहित राम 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 चलने लगा। भगवान हृदय में आ गए, कोई संकल्प न बाहर से अंदर जाएगा न अंदर से बाहर आएगा। सरयू का तट देखिए, दीपावली के दिन योगी जी कितना दीपक जलवाते हैं, कितना सुंदर, अभी कितना अच्छा सजा हुआ है, देखने में ही लगता है। ये तट मुस्का रहे हैं कि चलो भगवान का भव्य मंदिर। भगवान तो अयोध्या में ही थे, कहीं बाहर नहीं थे, लेकिन भव्यता जो बन गई, शान जो सनातनियों की बन गई, वो सबसे बड़ी चीज है। इसलिए मोर नाचेंगे पपीहे आज गाएंगे, आज दसों दिशाएं जैसे सगुन मनाए, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। जब खुशी होता है, मोर खूब खुशी होता है तो नाचता है पंखुड़ी फैला करके। तो एक तो बाहरी मोर है, एक मन मोर है। पहले मन यह काग था, करता आत्मघात, पाछे मन हंसा भया, मोती चुन चुन खा। तो मन कब खुश होता है? जब भगवान का एकदम भजन होने लगे। तो मोर नाचेंगे, मोर नाचने लगेंगे और पपीहे गाएंगे, मेढक टर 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 टर, कितना बढ़िया बारिश के समय सब लगता है कोई गीत गा रहा है, एक साइड से एक साइड तक गाते रहेंगे। कोयल भी गाती है, पपीहे गाएंगे। आज दसों दिशाएं जैसे सगुन मनाए। दस दिशा होती है, चार कोना, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ये चार आठ, और ऊपर और नीचे ये दस, आकाश पताल, ये दस दिशा हैं। ये दसों दिशाएं, दस दिशा दस इंद्रिय, ये मुस्काएंगी। दसों इंद्रियां दशरथ हो गई, खिल जाएंगी। दसों दिशाएं मुस्काएंगी। भगवान आ गए तो <clears throat> दसों दिशा। जोग नक्षत्र वार गृह तुलसी गनत न काहि, राम दाहिने जाहि के सकल दाहिने ताहि। राम दाहिने आ गए, दसों दिशा खुश हो गई। और कभी ढोल बजाए कभी द्वार सजाए राम आएंगे। भगवान की खुशी में भक्त लोग कभी ढोल बजाते हैं, कभी नगाड़ा बजाते हैं। आश्रम में देखिए आरती होता है कि मंदिर में, ठकुरबारी में, तो वहाँ ढोल नगाड़े घंटी ये बजते हैं सुबह शाम। और जब आपके यहाँ कोई आने वाला होता है, शादी विवाह होता है, तो आप नगाड़ा ढोल बाजा ये सब बजाते हैं, खुशियाँ मनाते हैं, भगवान आ रहे हैं।
जाके आसमान से तारे मांग लाएंगे, कौशल्या के लल्ला जी तुम्ही पर लुटाएंगे। जब भगवान आते हैं या भगवान के पास आप जाते हैं, जैसे भक्त सुदामा गए तो कुछ नहीं था तो मांग करके उनकी पत्नी ने चावल दिया, ले जाओ भगवान को खिलाना, भगवान मांगेंगे तो क्या दोगे। तो उसी तरह जब भगवान आते हैं तो जिन भक्त के पास रहता है तो रहता है, नहीं तो मांग के। साधु संत महात्मा लोग भिक्षाटन करके भी ठकुरवारी में भोग लगाते हैं भगवान को, लेकिन लगाते हैं। तो कहें कि जाके आसमान से तारे मांग के लाएंगे भगवान के लिए। आज जैसे भक्तों की दशा देखिए भारत में क्या है, एक एक ईंट राम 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 लिखा हुआ वहां पहुंच गया था। सारे नक्शे तैयार, सारे पत्थर मूर्ति तैयार होके सब केवल आदेश का इंतजार था। और आज जैसे ही मंदिर बन गया तो कोई 108 फीट की अगरबत्ती, तो कोई भगवान के लिए स्वर्ण मुकुट, तो कोई नेपाल से सोना लाद लाद के, कोई फल, तो कोई जल, हैं, भगवान के अर्पित करने के तांता लगा हुआ अयोध्या में। अपनी आस्था को लोग अर्पित कर रहे हैं। कितना बढ़िया चित्रण है, कितनी आस्था राम के प्रति लोगों की है, ये देखते बनता है। कोई भगवान के लिए वस्त्र भेज रहा है, तो कोई मुकुट, तो कोई कुछ, तो कोई कुछ। तो जाके आसमान से तारे मांग लाएंगे, कौशल्या के लल्ला जी तुम्ही पर लुटाएंगे। हे राम जी, आपके श्री चरणों में लुटाएंगे। भगवान तो पूरी दुनिया को देते हैं, लेकिन जब भक्त भाव से आह्लादित होता है, भक्त को लगता है कि नहीं प्रभु की कृपा से हुआ, तो तेरा तुझको अर्पण क्या लागत है मोर, सब भक्त भगवान पर ही अर्पित कर देता है कि प्रभु ये तो आप ही का, मेरा उसमें क्या लगा, आपने दिया था और मैं वो चीज़ बस आपको दे दिया, इसमें मेरा कुछ नहीं है, ये नहीं कि मैं दे रहा हूँ। इस भावना से सब लोग प्रभु के लिए समर्पित हो रहे हैं। पूरा भारत से दशांश वहाँ पहुँचा था, मंदिर बनाने में लगा, सब लोगों ने खुशी खुशी दान दिया। आज भी जितने भी भारत में मंदिर हैं सब डोनेशन दान से ही चलते हैं। इसलिए भगवान पर सब कुछ वार करते हैं, लोग लुटाते हैं। चौदह साल जो रोके आंसू अब बहाएंगे, अवध में राम आएंगे। चौदह साल से तो अवधवासी लोग आंसू रोक के रखे थे, लेकिन भारतवासी सनातनी लोग 500 वर्षों से प्रभु के लिए संघर्ष कर रहे थे। अब खुशी के रूप में वो आंसू सबके हृदय में है, सबके आंखों में है। सब खुशी के आंसू भगवान के लिए समर्पित करना चाहते हैं। अक्षत जल विश्व हिंदू परिषद वाले बांट रहे हैं अक्षत घर घर। 22 तारीख के बाद जो भी लोग घर घर से, जब जिसको समय मिले, जब जिसको व्यवस्था हो जाए, जब जिसको राम जी बुला लें, तब आप जाइए वहाँ पर अपना दर्शन करिए, श्रद्धा अर्पित करिए और पुण्य कमा करके फिर अपने घर आइए, फिर राम के सिद्धांत पर अपना जीवन को जिए। तो 14 साल जो रोके आंसू अब बहाएंगे, अवध में राम आएंगे। ये खुशी के आंसू अवधवासी बहा रहे थे, जैसे आज भारतवासियों के आंखों में खुशी के आंसू हैं। नतमस्तक है तीन लोक और सुर नर करे प्रणाम। भगवान आए थे, अवध के राजा बने। राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित गए भय सब शोका। सब देवता लोग आरती कर रहे हैं, सुर नर मुनि सब प्रणाम कर रहे हैं। अनेक चंद्रमा अनेक सूर्य पर एक जगत में राम। गोस्वामी जी ने लिखा मानस में कि कोटिन चतुरानन गौरीसा, अनेक सूर्य अनेक भोलेनाथ अनेक चंद्रमा अनेक धरती देखा काकभुसुंडी जी ने प्रभु के मुख में, लेकिन राम न देखा आन, दूसरा राम देखा ही नहीं। राम कौन है? परमात्मा है। उनको आप जो भाषा में जो बोल दें वो सदैव थे। ऐसा नहीं त्रेता में ही भगवान आए, राम सदैव हैं। राम के पहले भी राम थे, राम के बाद भी राम है, राम सदैव रहेंगे। राम अजन्मा है, राम अविनाशी है। इसलिए गोस्वामी जी ने उनको चिन्मय ब्रह्म अविनाशी की संज्ञा दी। तो आज दसों दिशाएं जैसे सगुन मनाए राम आएंगे, नैना भीगे भीगे जाएं कैसे खुशियां मनाए राम आएंगे। कभी ढोल बजाएं कभी द्वार सजाएं राम आएंगे। इसलिए भक्त का भावना है बहुत ही सुंदर भगवान के प्रति।
आप भगवान का भजन करें, ध्यान धरें, गीता रामचरितमानस पढ़ें। तो चौदह वर्ष के बाद जैसे अयोध्या में भगवान आए थे, वैसे आपके भी अंदर उन परमात्मा का छवि अंदर आने लगेगा और स्वरूप प्रकट होने लगेगा। तुलसी सुभग स्नेह बन श्री रघुवीर विहार, भगवान स्नेह रूपी वन में विचरण कर रहे थे। तो इसलिए प्रेम स्नेह आपका लगा हुआ है तो आप भगवान के पास में हैं, और प्रेम स्नेह नहीं लगा हुआ है तो भगवान के पास में रहते हुए भी पास में नहीं है। इसलिए ये बहुत ही अमृत महोत्सव युग है। इसमें हम सब, आप सब लोग बहुत ही पुण्यशाली हैं, भाग्यशाली हैं। बस कमी थोड़ी सी है कि राम के सिद्धांत को अपनाने की ज़रूरत है। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को राम से कुछ सीखना है। ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की।